दुगत उत्पादक संग राजकर त्वारा आज यहां एक विशेश बैठक आयुचित किया गया जिसमें नर्णाई लिया गया कि राजकर में आगामी 1 नवंबर से दूद का दाम 15 रुपे प्रतिल लीटर रहेगा दुगत उत्पादक संग ने राजकर में आयुचित स्वैठक में दूद के दामों में 5 रुपे प्रतिल लीटर की व्रिधी की है दूद के साथ ही घी वपनीर की कीमत में भी व्रिधी करनाई का नर्नाई इस वैठक में लिया गया जिसके तहट अब गाय का घी 800 जब की पनीर का मुल्य 300 रुपे प्रति किलो निर्धारिक किया गया है दुगत उत्पादक संग के अध्यक्ष कपल ठाकुर बर मुख्यस लहकार शेर सिंग ठाकुर ने कहा कि फील, चोकर, तूडीब, दवाईयों में पिछले समय से बेता हाशा व्रिधी हुई है इनकी बढ़ती कीमतों के कारण दूल, घी वपनीर की कीमतों में व्रिधी की जा रही है और नई कीमते एक नवंबर से लागु हुच आएगी उन्होंने बताय कि इससे पहले दूद की कीमतों में लगभग पौने दो वर्ष पुर्व व्रिधी की गई थी और वर्तमान में दूद की कीमत 45 रुपई लीटर थी इस अफसार पर संक्य उपा ध्याक्ष सुरीन महा सच्चेव जस्वन्त से कोश्वा ध्याक्ष राहुल ठाकुर उम्प्रकाश श्यर्मा जस्वन्त आदी से दस्थ से भी उपस्तित रहे आज दूद के खरेता संकी जो कारे कारने की जो अभी बैठक हुई और उसमें जो निर्ने लिया गया कि दूद का रेट प्रती लिटर के हिसाब से निया जाएगा और जो गोल से रहेगा वो अटाली सर पे प्रती लिटर रहेगा और घाजगर में थूख का जी और पनीर तीन सो रुपे प्रती किलो रिटील रहेगा और डाही सो रुपे प्रती किलो होल सेल के हिसाब से जो कारे कांडी द्वारा रेट फिक्स किया गया जी और गाय का घी आट सो रुपे किलो के हिसाब से और जो गाय के लसी बीस सर पे लिटर के हिसाब से इसका जो र किलो और पनीर तीन सुर पे किलो और गाय का दूद प्चास रपे प्रती लिटर किया गया पहले पंतालिस था और पढ़ती भी जो महंगाई है फीड का जो मुल्या है जो डॉक्टरों की फीस है जो दवाईयों की जो महंगाई है इसका करके यह अभी पचास रपे प्रती लि जीवन के और अगरसर हो यह जो जो मुल्य सुची मताईगी एक नौंबर से लागू हो जाएगी तो इसलिए सभी जितने भी जो पालक है और जो खृबने वाले क्रेटा है तो उन सब से इन सब की जानकारी के लिए बात मताई जा रही है कि जो भी दूद दिया जा रहा है वो उसका रेट चासर पे लिटर एक नौंबर से लागू हो जाएगा जी आपके घरद्वार पर सुविधाएं मारूती सुजुकी की गारियों की बुकिंग के लिए संपर करें नौतीर एक साथ शुने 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 एक साथ दूपर झाल